इस वीडियो में गाइस आपको दिखाएंगे एक एक लाख पंद्रह हजार रुपए का pc build 1.15 lakh या फिर इसको कह सकते हो अंडर 1.2 लाख, मतलब एक लाख बीस हजार के अंदर अगर आपको pc build करना है तो आप जो है कुछ इस टाइप का यहां पर कर सकते हो। जबरदस्त काफी खूबसूरत सा pc build है। बात करें हर एक कंपोनेंट के बारे में तो वीडियो एंड तक देखते रहना। इस पीसी को ऑर्डर कराया गाइस हमारे हर्ष भाई ने, जो कि रहने वाले हैं गुजरात के, तो गुजरात से हमारे पास ये ऑर्डर आया। बाकी आपको भी अगर कोई ऐसी कमाल का पीसी बाय करना हमारे हर्ष भाई की तरह, तो स्क्रीन पर आपको नंबर देखने को मिल जाएगा seven zero double one eight zero five double zero one. इस नंबर पर आप जो कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, सुबह के दस बजे से लेकर के शाम के छह बजे तक, फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। और बाकी जो हमारी वेबसाइट है modxcomputers डॉट कॉम, आप जो है वहां पर कस्टम पीसी बाय कर सकते हो, प्रीबिल्ड पीसी बाय कर सकते हो, और वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, जाके आप लोग जो है डायरेक्टली वहां से परचेजिंग कर सकते हो। अब गाइस बात कर लेते हैं सभी कंपोनेंट्स के बारे में, क्या क्या चीजें हम लोगों ने इस pc build के अंदर यहां पर यूज करी। शुरुआत करते गए सबसे पहले यहां पर हमारे Processor से। Processor यूज करा गया Intel की तरफ से उनका core i5-12600K processor, जबरदस्त सीपीयू गाइस, दस कोर सोलह थ्रेड्स की ताकत के साथ में आने वाले, काफी बढ़िया Processor यहां पर हो जाता है। हालांकि अब तो थर्टीन सिक्स हंड्रेड के आ गया है, बट वो इससे एक्सपेंसिव भी है और थोड़ा सा जो है आपको आ, मतलब रेयर देखने को मिल रहा है। मतलब अभी स्टॉक की जो है बहुत ज़्यादा उस Processor में काफ़ी ज़्यादा मारी मारा मारी भी चल रही है। बाकी मतलब एज ऑफ now जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, बाकी जब तक आप तक वीडियो पहुंचेगी तब तक थोड़ा टाइम भी हो जाएगा, लगभग दो तीन हफ्ते बाद वीडियो आती है। तो ये है हमारा Processor, ठीक है, ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के का हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा। बाकी बात करें यहाँ पर हमारे Motherboard के बारे में, तो एमएसआई की तरफ से उनके प्रो लाइनअप के अंदर MSI Pro Z six ninety A WiFi D D R four motherboard, इस Motherboard का जो है यहाँ पर यूज करा गया है, जो कि वाईफाई ब्लूटूथ की फंक्शनलिटी के साथ में आता है एंड Z six ninety chipset के साथ में आता है and D D R four RAM को जो है यहाँ पर ये सपोर्ट करता है। और आपको बताते हैं कि जो ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के है, इसके साथ में कोई भी हमें स्टॉक कूलर देखने को नहीं मिलता है, अलग से after market air cooler, liquid cooler pair करना होता है। तो यहाँ पर जो हम लोगों ने लिक्विड कूलर यूज करा है वो करा है डीप कूल की तरफ से उनका L three sixty A R G B black वाला वर्जन हम लोगों ने यहाँ पर इसका यूज करा है। और देख सकते हो इसका जो रेडिएटर है वो हम लोगों ने यहाँ पर इस Cabinet के टॉप पर माउंट करा है। वैसे Cabinet के बारे में आपको आगे चल के बताएंगे, काफी बढ़िया Cabinet है ये, ठीक है। इसके टॉप पर हम लोगों ने इसको माउंट करा है और ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के Processor को अच्छी तरीके से यहाँ पर ही हैंडल कर लेता है। बात करें यहाँ पर हमारी RAM के बारे में, RAM जैसे कि D D R four motherboard है ये, तो D D R four RAM को जो है यहाँ पर ये सपोर्ट करता है। तो RAM हम लोगों ने टोटल जो है यहाँ पर सिक्सटीन जीबी यूज करी, आठ आठ जीबी की दो स्टिक्स जो कि है एक्सपीजी की डी फिफ्टी और 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर एक क्लॉक्ड है, तो टोटल हो जाती है सोलह जीबी। परफेक्ट रहेगी, चाहे आपको gaming करनी हो, स्ट्रीमिंग करनी हो, editing करनी हो, हर एक वर्कलोड में एटलीस्ट भाई सोलह जीबी तो आज के डेट में होनी चाहिए। बाकी इन फ्यूचर एक्सपैंड करना चाहे तो डेफिनेटली यहाँ पर जो अपनी RAM अपग्रेड भी कर सकते हैं, उसका ऑप्शन उनके पास हमेशा अवेलेबल रहेगा। बात करते हैं यहाँ पर हमारे Graphics Card के बारे में, तो यहाँ पर जो Graphics Card यूज करा गया है बड़ा ही सुंदर एमएसआई की तरफ से उनका gaming X RTX 3060 हम लोगों ने यहाँ पर यूज करा है। 3060 आपको पता ही है, आपको टू के लेवल पर gaming करनी हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर ये Graphics Card आपको करा देता है और एक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस के साथ में आता है। स्पेशली अगर आप जैसे आ, ऐसा गेम खेलना चाहते हो जैसे कि आप मतलब टेन एटी पी एकदम हाई रिफ्रेश रेट और टू के में अगर आप एक अच्छे फ्रेम रेट पे gaming करना चाहते हो तो 3060 आपको जो है gaming यहाँ पर एक करा देता है बढ़िया। और देख सकते हो gaming एक्स एमएसआई की काफी बढ़िया है। एमएसआई के लोगों के अंदर जो यहाँ पर आरजीबी जलती है, जिसको कि आप डेफिनेटली यहाँ पर जो है कंट्रोल भी कर सकते हो। और क्वालिटी वाइज भी भाई एमएसआई का कोई जवाब ही नहीं है गाइस, बढ़िया एकदम, है ना। बात करें यहाँ पर हमारी स्टोरेज के बारे में बात करते हैं। स्टोरेज के लिए यहाँ पर जो SSD यूज करी है एक्सपीजी की तरफ से उनकी S five two fifty six GB की M dot two N V M E। बाकी अलग से यहाँ पर जो एक वन टेराबाइट की Hard Drive का भी यूज करा गया इस PC build के अंदर। बात करें यहाँ पर हमारी Power Supply के बारे में, Power Supply यहाँ पर जो कूलर मास्टर की तरफ से उनकी मास्टर वॉट एलीट सीरीज के अंदर ब्रोंज we to seven fifty watt का यहाँ पर यूज करा गया। हालांकि इस पीसी के हिसाब से 650 वॉट भी इनफ रहती, बट थोड़ा बहुत अगर वो इन फ्यूचर अपग्रेड करना चाहे तो उस हिसाब से 750 वॉट का जो है इस PC build के अंदर यहाँ पर यूज करा गया है। बात करें यहाँ पर हमारी Cabinet के बारे में, जैसे मैंने आपको बताया था कि काफी एक स्पेशल Cabinet जो है यहाँ पर यूज करी गई है। ये है कूलर मास्टर की H A F five hundred cabinet, बड़ी ही जबरदस्त Cabinet गाइस। आपको जो है इसके फ्रंट में देखो एक तो 200 mm के दो फैंस देखने को मिलते हैं एंड रियर में आपको एक फैन देखने को मिलता है 120 mm का। टॉप पर अगर आप चाहो तो 360 mm का रेडिएटर यहाँ पर माउंट कर सकते हो, जो कि हम लोगों ने यहाँ पर कर भी रखा है। बाकी एक स्पेशल फीचर जो इस Cabinet में हमें देखने को मिलता है वो ये जीपीयू कूलिंग फैन है, ठीक है। ये अलग से यहाँ पर आपको एक फैन देखने को मिलता है जिसको कि आप जो इस तरीके से जो है जो भी आप डायरेक्शन देना चाहो उसको दे सकते हो एयर फ्लो के लिए, ताकि आपका जो Graphics Card है उसको ठंडी ठंडी हवा यहाँ पर मिलती रहे और आपका जो है जीपीयू एकदम ठंडा चले। सो गाइस यही था पूरा पीसी 1.15 lakh रुपीस का, यानी कि अंडर Rs 1.2 lakh, जो कि हम लोगों ने बनाया एमएसआई की RTX 3060 Gaming X के साथ में एंड i5 12600K processor। Video कैसी लगी नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, ऐसी कमाल कमाल के PC build वीडियोस अगर आपको देखनी होती हो तो। और बाकी आपको भी ऐसी कमाल का पीसी बाय करना हो तो कॉन्टैक्ट कैसे करोगे भाई, स्क्रीन पर आपको नंबर देखने को मिल जाएगा seven zero double one eight zero five double zero one. इस नंबर पर आप मुझे कॉल कर सकते हो, Whatsapp कर सकते हो, सुबह के दस बजे से लेकर के शाम के छह बजे तक फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। बाकी वेबसाइट का लिंक नीचे मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। मिलेंगे ऐसे एक और नए वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के PC build के साथ में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।